हेलो फ्रेंड्स वेल्कम किन ने संधुल्ज चैनल इस सारे मीडियम को क्या बोला था पन्य नुक्लियर मेंब्रेन और से लुक्लियन के बीच का फिल्ड म मीडियम में सब्झमा ऑ गया नेक्स्ट sorry नुक्लियॉ फ्लाज्मा के बाद next just what आता है protoplasma protoplasma में समझने का कुछ खास है नहीं protoplasma में एक चीज याद रखने की है कि protoplasma होता है जो cytoplasma है और nucleoplasma है दोनों को जोड ले तो वो होता है protoplasma cytoplasma plus nucleoplasma is known as protoplasma cytoplasma plus nucleoplasma is known as protoplasma Cytoplasma और Nucleoplasma को दोनों को जोड़ लेते क्या हो जाता है Protoplasma हो जाता है Protoplasma में क्यूशन बहुत बनता है कि अगर क्यूशन ऐसे आ जाए क्या क्यूशन आ जाए Which of the following is a Physical basis of Human body Which of the following is a Physical basis of human body क्या जाए A Cale B Cytoplasma C Nucleoplasma toward D Proplasma इस क्यूशन का अंसर आपको क्या करना है Physical basis of Human body में आएगा Protoplasma क्या आएगा Protoplasma क्योंकि सबसे छोटी structure होती है Cale होती है वो basic structure होती है उस basic structure का अंदर का सारा material क्या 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 लाता है Protoplasma क्या लाता है इस Christian का आंसर आपको क्या करना है Proto-Plasma, क्या करना है इस Christian का आंसर Proto-Plasma, it is a Physical Basis of Human Body, क्या कहलाता है Physical Basis of Human Body ग्यात रखना है यह word भी अपने को Cytoplasma समझ में आ गया, Nucleoplasma हो गया Proto-Plasma हो गया, next Cytosol, Cytosol word का मिनिंग क्या होता है, जो आपने पढ़ा होगा Cytoplasma, Cytoplasma क्या होता है Cell Membrane और Nuclear Membrane का जो सारा Content है, यह Cell Membrane हो गई यह Nuclear Membrane हो गई, Nucleolus हो गया इसके अंदर जो सारा Content है वो Content और छोटे-छोटे Cellular Organe इन सब को मिला के क्या बोलते है अपन Cytoplasma, तो यह Cytosol क्या होता है, यह Cytosol होता है Cytoplasma में से Cytoplasma प्लाजमा में से अगर आपने Cellular Organe Us को माइनस कर दिया, क्या कर दिया Cellular Organes को माइनस कर दिया, तो जो Liquid Portion बचेगा जो क्या बचेगा Liquid Portion वो क्या कलाएगा Cytosol वो क्या कहलाएगा Cytosol Cytoplasma समझमा आगया Nucleoplasma समझमा आगया Protoplasma Cytoplasma क्या होता है It is a fluid medium between Nucleasi and cell membrane यह Cytoplasma हो गया इसके अलावा Nucleoplasma It is a fluid medium between Nucleasi and Nucleolus Next Protoplasma Cytoplasma और Nucleasi दोनों को ऐड्र जोड दे तो जो वर्ड कहलाएगा वो वर्ड क्या कहलाता है protoplasma next cytosol तो cytosol क्या होता है अगर आपने cytosol है उस cytosol में से यह जारे सोट चोटे cellular organs को लिकाल दिया तो बचता है अपना liquid portion यानि पानी बचेगा उस पानी को बोलते हैं cytosol क्या बोलता है cytosol और sale में यह कितना होता है एक cytosol अगर cytosol को 100 माने तो लगबग 70% क्या होता है cytosol होता है यह नि sale के अंदर 70% तो क्या होता है पानी ही होता है तो यह सारे words important है यह सारे words को याद रखना है आपको इन सारे words के बाद जो अपना main topic है वहां से वही पर चलते हैं अपन cytosol क्या पढ़ रहे थे cell की structure पढ़ रहे थे cell की structure को दो point में divide किया था अपन ने cell membrane और cytosol और cytosol में क्या था cytosol में क्या था cell membrane में क्या था cell membrane की सारा कुछ पढ़ चुके थे अपन बात करते हैं अपन cytosol प्लाजमा की तो साइटो प्लाजमा की ड Eğer देफिनेशन पता चल लगी आपको Sesटोफल प्लासमा में दो शीज बस थी है क्या रचानी और और तो सेल्य ग्रंड्स होता है क्या कहलता है पता है cellular organs वो अपने को discuss करना है क्या करना है डिसक्स cellular organs को स्टार्ट करें अपन cellular organs टोबिक स्टार्ट करते है अपन cellular organs cellular organs पता तेल क्या cellular यानि cell के अंदर organelles organ word गा meaning पता है तुमें organ word गा meaning होता है अलग-अलग system जो organ से मिलके बने होते है उसको organ बोलते है लेकि जो sales है उस sales के अंदर भी छोटे-छोटे content होते है वो इतने छोटे होते हैं कि organ तो अपन नहीं बोल सकते है तो organ से जो छोटा word यूज किया जाता है उनके लिए organelles क्या यूज किया जाता है उनके लिए organelles देखें अपना लंबी class रहेगी अपनी जैसे आपने पढ़ाई कि उदेश्ये से class ले रहे हैं अपन अपना उदेश्ये कुछ भी ज़्यादा fast करने की जो नहीं है क्योंकि fast करके जाना का है अपने पहले ही डिसकस किया था कि अपना उदेश्ये basic offline coaching की तरह रहेगा basic से start करेंगे class schedule wise होगी तो basic से start करने के आपको ऐसे नहीं है कि हवा में आप चालू कर रहे हो तोड़ी तेर देखा छोड़ यह ऐसा नहीं करना आपको अपनी class की schedule wise पढ़ना है आपको fix time पे आप time fix कर लो कि आपको आप अपनी class का कप पढ़ना है तो उस time पे आप सब कुछ free करके class YouTube चालू करके अपना channel से start कर दो study और लगातार पढ़ना है आपको 2 गंटे उसमें जैसे मैं भी लगातार पढ़ा रहा हूं 2 गंटे तो आपको class में भी लगातार 2 गंटे पढ़ना है 2 गंटे ज़्यादा नहीं है starting में आपको थोड़ा ज़्यादा लग सकता है अगर आप पहले से पता होगी सब को कि कोई भी चीज को starting में आदत बनाना मुश्किल होता है लेकिन उस चीज को आप लगातार 21 डेज 21 दिन तक करते हो तो वो आपकी automatic आदत बन जाती है तो आपको starting में थोड़ी समश्या हो सकती है कि इतना लंबा एक साथ पढ़ लिया अपने YouTube पे जैसे देख रहे हो कुछ comedy वीडियो दो मिनीट देख ली फिर पांच मिनट बाद में देख ली ऐसा नहीं करना है अपना study material है उसको आपको class की तरह treat करना है class की तरह offline class में जैसे विल्कुल सब कुछ शोड के class में ध्यान देते हो वेसे ही आपको इधर ध्यान देना है दो जो cell में discuss कर रहे थे अपन cell membrane हो गई थी ध्यान के तरह को प्रिफ साइटो प्लाजमा कर चुके थे साइटोसल क्या होता वो discuss कर चुके थे नेक्स्ट लिसकस करना है अपने को वो discuss क्या करना है cellular organelle क्या discuss करना है cellular organelle अलग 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 अल endoplasmic reticulum, क्या होता है endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum जो structure होती है, वो endoplasmic reticulum जो sales में होते हैं, वो दो type के endoplasmic reticulum देखे गए हैं, कुछ endoplasmic reticulum की surface पे कुछ content होता है, उस content के कारण उनकी जो surface है, वो rough होती है, क्या होती है, rough होती है, उसको बोलते है अपन rough endoplasmic reticulum, और कुछ endoplasmetic reticulum की surface क्या होती है, smooth होती है, उसको अपन बोलते है smooth endoplasmetic reticulum, जिसके surface rough होती है, उस surface का rough होने का कारण यह है, कि उस endoplasmetic reticulum में एक content होता है, उस content को बोलते है अपन ribosome, क्या बोलते है, ribosome, तो smooth endoplasmic reticulum दो टाइप के होते हैं rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum जो rough endoplasmic reticulum होता है उस rough endoplasmic reticulum में क्या होते हैं ribosomes होते हैं ribosomal granules होते हैं उस granules के कारण इसकी surface क्या हो जाती है rough हो जाती है और जबकि smooth endoplasmic reticulum में ऐसा कुछ नहीं होता है इस कारण उसकी सरफेज स्मूथ ही रहती है तो rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum ये दो टाइब होगे इसमें बात करते हैं important questions आता है rough endoplasmic reticulum में rough endoplasmic reticulum का जो functions होते हैं वो rough definition समझ में आगे rough endoplasmic reticulum की definition क्या होती है rough endoplasmic reticulum की definition कर आप आप समझ में नहीं है ये एक बार आपिस ते repeat कर देते हैं and rough endoplasmic reticulum contain ribosomal granules in their surface जिसकी surface पर ribosomal granules होंगे वो क्या कहलाएगा? rough endoplasmic reticulum और rough endoplasmic reticulum में जो functions है वो important functions है वो होता है protein synthesis क्या होता है? protein synthesis क्या होता है protein synthesis? वो अपन discuss करेंगे अपन जितना competitive exam में जरूरी है वो discuss अपन protein synthesis का topic भी करेंगे तो endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum में rough और smooth होते हैं rough क्यों होते हैं? क्यों कि उनकी surface पर क्या होता है? ribosomes होता है smooth endoplasmic reticulum वो होते हैं जिसमें ribosomal granules absent होते हैं और बात करें rough endoplasmic reticulum के function की तो rough endoplasmic reticulum का function जो importance function की होता है वो क्या होता है? protein synthesis याद रखना rough endoplasmic reticulum किस से relation है? ribosomes से और rough endoplasmic reticulum function क्या है? protein synthesis आगे काम आएगा ये वाइड ये तीनों connection rough endoplasmic reticulum ribosomes और protein synthesis तीनों वाइड आगे बहुत काम में आने वाइड है तो याद कर लो एगर फिर से बात बता देता हूं rough endoplasmic reticulum में ribosomal granules होते है और ribosomal granules और rough endoplasmic reticulum का function होता है वो होता है protein synthesis smooth endoplasmic reticulum की बात करें तो smooth endoplasmic reticulum में ribosomal granules नहीं होता है और उनके functions को discuss करें तो उनके functions में क्या होता है उनका function होता है इनका function fat synthesis होता है तो इसका function होता है fat synthesis क्या होता है इसका function fat synthesis second इसका function होता है fat synthesis के अलावा fat synthesis मालो fat synthesis को बता सकते हैं इसके अलावा lipid steroid ये सारे synthesis कोन करता है smooth endoplasmic reticulum इसके अलावा इसका एक function होता है वो होता है detoxification क्या होता है detoxification detoxification का मतलब होता है किसी भी toxic substance को non-toxic substance में convert करने का काम करता है वो कौन करता है smooth endoplasmine reticulum याद रखना smooth endoplasmine reticulum का function क्या होता है detoxification अगर आपने कोई poison आपकी बड़ियम कोई poison grow कर रहा है तो उस poisonic substance को खतम नहीं करता है इस poisonic substance को non-poisonous मनाने का काम करता है वो कौन करता है smooth endoplasmine reticulum इसके लावा जो smooth endoplasmine reticulum है हो smooth endoplasmine reticulum सबकी सबकी सारी की सारी sales में होता है सारी की सारी sales में होता है लेकिन यह Smooth Endoplasmic Reticulum Skeletal Muscles के Sale है skeletal Muscles skeletal Muscles है Muscle एक TB है बाद में discuss करेंगे उस को बादे में तो जो skeletal Muscles है उस Skeletal Muscles में जो Сेल होती है Skeletal Muscle Skeletal Muscles है उस Skeletal Muscles में भी क्या होती है सेल होती है और उस सेल्स में भी एक Cellular Ordnимость होता है स्पेशिक नाम दिया जाता है उस specific नाम को बोलते हैं अपन सारको क्या बोलते हैं सारको प्लाजमिक रेटिकुलम क्या बोलते हैं सारको प्लाजमिक रेटिकुलम तो बात हो गई, rough endoplasmine reticulum का function क्या आता, protein synthesis, बात करें, smooth endoplasmine reticulum की, उसका function क्या आता, fat synthesis, fat, lipid और steroid का synthesis करना, इसके अलाबा body के आपकी toxic substance है, उसको non-toxic substance में convert करना है, यानि detoxification का काम, और third, third क्या हो गया, skeletal muscles, skeletal muscle की cells जोती है, उसमें smooth endoplasmine reticulum में एक specific function होता है, calcium का store करना, इस करण, जो smooth endoplasmine reticulum of skeletal muscle है, उसको एक specific नाम दिया जाता है, starcoplasmine reticulum, यह बात हो गई, अपने first cellular organs के बारे में, यानि कि endoplasmine reticulum के बारे में, second, discuss करते हैं, अब अपन, cellular organs में, endoplasmine reticulum के बात, second, जो next हाता है, cellular organs, वो second, cellular organs होता है, वो discuss करने वाले हैं, अपन, हर cellular organs के बारे में, या sales के बारे में, आपको पहले ही जिस पता चुका हूँ, मैं, एक बार फिर से repeat कर देता हूँ, कि sales के बारे में, आपको बहुत सा की चीज़े मिल जाएगी, net में मिल जाएगी, youtube पे मिल जाएगी, books में मिल जाएगी, 5 page, 20, 10 page, 20 page, अलग-अलग मिल जाएगे, लेकिन बात अपनी वो ही आजाती है, कि अपन जो पढ़ रहे हैं, competitive exams में कितना important है, इस topic के बारे में, क्या था, competitive exam में किया, competitive exam में, उस topic के बारे में, जो questions आए, उसको अपन solve कर पाए, तो first और cellular organs के बारे में endoplasmine reticulum हो गया, second जो cellular organs रहता है, वो second cellular organs के बारे में discuss करने वाले, वो है अपना ribosome, क्या है, ribosome, कोंसा discuss करने वाले हैं, ribosome, दिख रहा है, ribosome, ribosome के बारे में discuss करने वाले हैं, तो ribosome के discuss करने से पहले हैं, अपने endoplasmine reticulum में ribosome का नाम आया था गहीं, वो ही तो main important था, वो था, तो endoplasmine reticulum रफ था, वो नहीं था, तो smooth endoplasmine reticulum था, तो ribosome का, जो है वो ribosomes दो टाइब के होते हैं कितने टाइब के होते हैं ribosomes दो टाइब के जैसे endoflasmine reticulum भी दो टाइब के थे वैसे के वैसे ही ribosome भी दो टाइब के होते हैं कौन कौन से ribosomes होते हैं दो टाइब के जो ribosome दो टाइब के होते हैं फ्री राइबोसोम क्या होते हैं फ्री राइबोसोम और एक होते हैं बाउंडेड राइबोसोम जो फ्री राइबोसोम है वो फ्री राइबोसोम होते हैं आपके साइटोपलाजमा में जो साइटोपलाजमा है उस साइटोपलाजमा के इंदर जो साइटोसोल में अलग-अलग बिखरे वे जो राइबोसों सोते हैं, वो free ribosome कहलाते हैं, और next है जो राइबोसों हैं, वो bounded ribosome है, bounded ribosome, कुछ सोचो अपने दिमाग में, क्या हो सकता है यह bounded ribosome, लगा रहे हो दिमाग, चलो, आप सबको समझे मां, आप भी गया होगा, नहीं भी आया है, तो bounded ribosome के पारे उसको क्या बोलते हैं बाउंडेड राइबोसों यह क्या होता है यह होता है साइटोपलाज्मा में freely साइटोपलाज्मा में freely होता है जबकि बाउंडेड राइबोसों यह कहां रहता है यह रहता है ताफ के रफ एंडोपलाज्मिंग रेटिकुलम की सर्फेस पर रहता है तो दो टाइब का होता है, इसके पाद बात करें इसकी structure की, तो जो राइबोसोम है, उस राइबोसोम की structure दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, वो दो चीज़े क्या क्या है, वो भी आपको याद रखनी है, आगे अपने काम आएगी, तो दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, कौन किससे मिलके बनने होती है डी ऑर्टीन किससे आर इन और प्रोटीन इन दोनों चीज़ों से मिलके बनने होती है दूर याद रखना राइबोसों का रिलेशन किससे आर्न COM online टाइप्स हो गए अब बात करें इसके फंक्शन की तो फंक्शन तुम पहले ही पढ़ चुके हो याद करो हर चीज एक दूसरे से लिंक है हर चीज एक दूसरे से लिंक है तो फंक्शन बताओ फंक्शन क्या होता है राइबोसोम राइबोसोम का फंक्शन क्या होगा राइबो प्रोटीद सिंतेसिस का काम कई क्वाता है और राइबोसॉम करवाता है इस कारण राइबोसॉम को बोलते हैंपन प्रोटीन प्रोटीन ऐसके अगर परदा प्रोटीन नाम जाता है नियुशंग से आपका क्या केते हैं राइबुसॉम को और प्रोटीन फ्रेट्री यह हो गया अपना राइबुसॉम क्या हो गया राइबुसॉम आगे विडे आपन एंडॉलागिम्त रेटिकुलम हो गया राइबोसम हो गया एंडॉलागिम्त रेटिकुलम और राइबोसम के बाद next आपन देखते हैं जो Cellular Organes है वो इस next Cellular Organe वो डिसकस करने वाले हैं आप आपन वह है next cellular organelles जो डिसकूस करने वाले हैं वो है next cellular organelles Golgi apparatus Golgi apparatus Golgi apparatus जो organelles है जो Golgi apparatus organelles है इस Golgi apparatus organelles का काम होता है जो आपका descending करना और उसको अलग अलग औरग पारट में जहां पर नीड है बात करते हैं आपन कुछ चीज की तो कोई company है वो company कच्चा मल बना देती है अन्हीं माल बन गया product बन गया अपना protein वो protein बन गया लेकिन उस protein को बनने के पाद उसको अच्छे से साज सजावत करना उसकी paking करना उसकी paking करने के पाथ उसको अलग-अलग जहाँ पे जर्रत है वहाँ पहुचाना वो काम कों करता है google journey इन दोनों का काम क्यों प्रोटीन को बनाना है लेकिन उस प्रोटीन को process करना process करने का मतलब उसको अच्छे लेवल पे लेके जाना पेक करना है यानि उस कंटेन को पेक करना हो पेक करने के बाद उसको जहां जर्रत है वहाँ ट्रांसपोर्ट करना वो काम किसका होता है गोलजी अप्रेटरस का काम होगे प्रोसेसिंग क्या काम होगे प्रोसेसिंग पेकेजिंग और ट्रांसपोर्ट और प्रोटीन क्या हो गया प्रोसेसिंग पेकेजिंग और ट्रांसपोर्ट और प्रोटीन ये तीनों काम कौन करता है गोल जी अपरेटस इस कारण इन तीनों काम ये करता है इस कारण इसको एक नाम दिया जाता है इसको नाम क्या दिया था राइबुसों को प्रोटीन फैस्ट रिलिक देता हूं बूल जाओगे तुम क्या नाम दिया गएता है इसको प्रोटीन फैक्टरी वोगोजी अप्रेट्स का मतलब अलग जहां पर उसको पहुचाना है वाह पहुचाता है तो usage प्रोटीन को क्या करता है ट्रांसपोर्ट करता है, इसको क्या बोलते है, वोस्ट अपिस उब्दार, सेल, इसको क्या बोला था, प्रोटीन, फैक्टरी, ये एक काम हो गया, इसके लाबा गोलजी अप्रेटर्स का दूसरा और काम है, दूसरा काम क्या है, वो डिसकस करते हैं अपन, गोलजी अप्रेट को हेल्प करता है गोल जी एपरेटस कि कौन सा गंटेंट सेल्स के बहार जाएगा और सेल्स के बहार जो जाने का उसको एक वाइड चलो वह भी डिसकस कर लेते हैं अपन कुछ वाइड से यह वाइड इंपोर्डन है एक्जाम पॉइंट अप्यू से और एक्जाम पॉइंट समझ माने में आसाने होगी क्या होता है एक्जो साइटोसिस एक वर्ड होता है एक्जो साइटोसिस एक वर्ड होता है एंडो साइटोसिस क्या होता है एक्जो साइटोसिस का मतलब होता है एक्जो यानि बहार साइटोसिस यानि सेल के अंदर सेल सेल के तो एक्जो साइटोस बहार निकलना, with the help of Golgi apparatus and cell membrane, cell के अंदर से किसी भी waste product का बहार निकलना, किसकी मदद से, Golgi apparatus की मदद से और cell membrane की मदद से, वो क्या कहलाता है, exocytosis, तो Golgi apparatus का ये काम तो processing, packaging और transport और protein हो गया, फुसरा काम क्या हो गया, exocytosis, क्या काम हो गया इसका, exocytosis, exocytosis, जब आप अपने देखी लिया यहाँ पे, तो यहाँ पे चलते चलते एक और वाट देख लेते हैं, endocytosis, endocytosis का मतलब होता है, यह just opposite है, किसका, exocytosis का, exocytosis यह नि बहार निकलना, endocytosis यह नि सेल के अंदर आना, यह क्या कहलाता है, endocytosis, लेकिन इस endocytosis में भी दो अलग-अलग important points होते हैं, वो important point क्या है, first one जो point है, वो है, phagocytosis, क्या है, सुनाओ का तुमने phagocytosis, एक होता है, penocytosis, एक होता है, phagocytosis, एक होता है, penocytosis, phagocytosis का मतलब होता है, endocytosis का होता है, किसी भी content का सेल के अंदर जाना, वो क्या कहलाता है endocytosis लेकिन अगर किसी भी content का solid content कोई भी solid content अगर cell के अंदर जाता है तो वो कहलाता है phagocytosis और कोई भी liquid content अगर cell के अंदर जाता है तो वो कहलाता है पीनोसाइटोसिस सोलीड गंटेन अंदर जाएगा तो वो कहलाएगा फेगोसाइटोसिस और अगर लिक्विड गंटेन अंदर जाएगा तो वो कहलाएगा फेगोसाइटोसिस खाना काते हो रोटी सोलीड होती है उसका अंदर जाना फेगोसाइटोसिस पानी पीते हो अंदर जाता है उसको बोलते है अपन पीनो साइटोसिस ऐसे यार रख सकते हो फेगो साइटोसिस सोलीड गंटेन अंदर जाना फेगो साइटोसिस लिक्विड गंटेन का अंदर जाना पीनो साइटोसिस खाना काते हो, क्या बोलते हो, eating, पानी पीते हो, क्या बोलते हो, drinking, वैसे वैसे इसको भी नाम दे सकते हो, phagocytis, solid content जाना है, तो sale के अंदर solid content जाना है, sale eating, phagocytis score क्या बोलते है, sale eating, liquid content का अंदर जाना, पानी पीना है, पानी पीने हो, क्या बोलते हो, drinking, तो यहाँ पे sale के अंदर कुछ लिक्विट का मेंटेरील जा रहा है उसको क्या बोलोगे सेल ट्रिंकिंग तो दोनों कंटेंड होगे सेल इटिंग और सेल ट्रिंकिंग तो ये वर्ट तीनों याद रख लेना एक्जोसाइटोसिस क्या होता है एंडोसाइटोसिस क्या होता है एंडोसाइटोसिस के दो टाइप यारी सुलेट कंटेंट जा रहा है तो उसको क्या बोलते हैं लिक्विड कंटेंट जा रहा है तो उसको क्या बोलते हैं तो डिसकस हो गया अपना गोलजी एपरेटस हो गया समझ में आ गया तीन चीज़े अभी तक अपन cellular organs में discuss कर चुके हैं endoplasmic reticulum, ribosome और galgy apparatus अगे बड़े अपन तीनो cellular organs के बाद चोता जो cellular organs है वो चोता cellular organs जो अपन discuss करने वाले हैं वो cellular organs होगा अपना mitochondria क्या होगा mitochondria नाम लिख लो इसका kya बोलते हैं post office of the cell क्या बोलते हैं protein mitochondria mitochondria जो cell का है बहुत importante anos है इस mitochondria जो cellular organs है इसका जो important function होता है वो होता है क्या इसका जो important function होता है वो होता है cell के लिएえっ एनर्जी जनरेट करना in the form of ATP, जो sales है, जो आपकी बोड़ी चल रही है, वो बोड़ी किसे चल रही है, एनर्जी से, और वो एनर्जी कौन ला रहा है, ATP, और वो ATP जनरेट कहा होते हैं, iets quantityrinti में, ATPS generate होते हैं, अपने sales में, ATP generate होते हैं, किसके थogr इनर्जी जहां पर वो उपनी generate होती है, उसको क्या बलता है? पाउर जनेरेटर तो इसी कारण माइटरो कॉंटे में एनर्जी जनेरेट होती ही इन फर्म आटी पी इस कारण माइटरो कॉंटे को नाम दिया जाता है सबको बता होगा यह तो सबसे इंपोर्टेंट है पाउर हाउस अब दा सेल क्या बोलते हैं सबसे हमें पाउर हाउस अब दा सेल कारन किया य'RE क्योंकि माइटरो कॉंट्रिया विए जिए बवाएट में ATP प्रोडियूस करता है और ATP क्या करते है इनर्जी देते हैं इसी कारण माइटरो कॉंट्रिया क्या बोलते है अब आउस अब दा से हर चीज का अपन अपनी class का में मकसद ये रहेगा पढ़ाई आप खुद self भी कर सकते हो बुक से भी कर सकते हो लेकिन अपना काम है आपके हर एक basic से basic चीज को clear करना concept आपके clear करना जिससे कि आप further study या self study खुद भी करो तो भी आप अच्छे से कर पाओ तो हर चीज का रिजन ढूंद रहे हैं अपन इसको protein factory क्यों बोलते हैं इसको post office क्यों बोलते हैं इसको powerhouse of the cell क्यों बोलते हैं powerhouse ATP के कारण बोलते हैं ATP submitted energy produce करती है इसको powerhouse of the cell बोलते है अब fusion यहां आता है कि mitochondria energy क्यों generate करता है दूसरे वो cellular organs क्यों generate नहीं करते हैं तो इसका reason है कि जो mitochondria है आपने एक चीज सुनी होगी DNA क्या होता है DNA Deoxyribose Nucleic Acid कहा होता है यह DNA कहा होता है DNA होता है आपके nucleus के अंतर nucleus जब पढ़ेंगे अपन ब्रोडवे में discuss करेंगे तो जो DNA है वो क्या होता है mitochondria में भी अपना cell नहीं होता है cellular organs में से important सबसे highest priority पर जो cellular organs होता है जो सबसे important होता हूँ कौन सा होता है nucleus होता है उसके बाद कौन सा आता है mitochondria क्योंकि mitochondria में भी mitochondria contain its own DNA mitochondria खुद का जो DNA contain करता है इसके कारण वो ATP generate कर पाता है और वो ATP energy देता है इसकारण mitochondria is also known as power house of the cell आख हो गया चार चीज़े अपन डिसकस कर चुके हैं चार cellular organs next cellular organs है उस पे चलते हैं अपन next cellular organs वो discuss करने वाले हैं अपन वो है next cellular organs discuss करने वाले हैं वो है कौन सा microtubules and microfilament microtubules and microfilament कभी नाम सुना है cellular organs का मैंने भी नहीं बताया था पहले इसलिए नहीं बताया था मैंने कि उन्ची जोगता तुमने नाम सुन रखा था यह word नया है तो वहाँ पे तुम वहीं सोचने लग जाते कि यह word कहां से आगे microtubules and microfilaments इसकारण महाँ पे अपन ने बताया नहीं यहीं पे बताया आपन ने microtubules and microfilaments एक चीज डिसकस की थी आप पन ने गोलत भी था मैंने कि आपको याद रखनी है कि जो cell membrane है वो cell membrane का एक functions था क्या cell का structure maintain करने का cell की structure क्या cell का किसकोaaaa cell membrane के function में डिसकस किया था पन ने कि cell membrane का function क्या है cell को shape provide करना वहां पे मैंने बार बार shape provide करने पे जोड़ दिया था इसका reason यह है कि cell को shape provide तो cell membrane करती है लेकिन जो cell है उस cell को structure ये की ये रहेगी वो maintain करने का काम कौन करता है microtubules and micro filaments ये काम क्या करते है, cell की shape को maintain करने का काम करते है तो maintain the shape of cell cell की shape को maintain करने का काम कौन करता है maintain shape to the cell जो cell है, उसकी shape को maintain करने का काम कौन करता है, microtubules and micro filaments next बात करेंगी, cell और क्या काम होता है, microtubules and micro filaments तो और second जो function होता है macro tubules and micro filaments का वो हैalles को待って след को पॉत सब्रोंटों होते हैं अलग अलग filaments यह filaments shell के mechanical support provide करते हैं इस कारण कि इसको जो mechanical support provide करता ہے यह यह mechanical क्या करता है support provide करता है यह mechanical support provide करता है इस कारण इनको नाम दिया जाता है वो नाम दिया जाता है cytoskeleton क्या नाम दिया जाता है cytoskeleton again cytology cytoplasma, cytosol, cytosol कहा ही उज़े होता से रिलेड़ेट, cytosol word आती है आपके दिमाग में एक ही चीज फोकस को आना चाहिए कहाँ पर, cytoskeleton means skeletal system, skeletal system का काम क्या होता है आपकी body को support provide करना mechanical support provide करना तो ये भी mechanical support provide कर रहा है लेकिन body को नहीं किसको provide कर रहा है, sale को इसका लिए इसको क्या बोलते है, cytoskeleton इसको क्या बोला था, protein factory इसको क्या बोला था, goldgy apparatus को worst office of the sale, इसको क्या बोला था, power office of the sale तो इसका नाम क्या हो गया? इसका नाम मूर क्या हो गया? Cytoskeleton क्या नाम हो गया? Cytoskeleton इस से related एक और important चीज़ है कि जो आपके cellular organs है जो सारे cellular organs है including nucleus जो सारे cellular organs है उन सारे cellular organs के अंदर भी उनके बहारी एक membran होती है सारे के सारे cellular organs है छोटे छोटे बले ही होते हैं लेकिन उन छोटे छोटे सेला औरनल्स